आपको अपने स्क्रीन पे नज़र आ ही रहा होगा, बहुत सारी वैकेंसी ओपन है। कौन कौन सी वैकेंसी ओपन है जी देखेंगे। इंजीनियरिंग ग्रेजुएट, इंजीनियरिंग ग्रेजुएट के साथ साथ BE BTech metallurgy mechanical production mechanical logistic supply chain BE BTech, इसके साथ साथ ह्यूमन रिसोर्सेज। इसके अलावा जो वैकेंसी ओपन है, जो मैंने आपको थंबनेल में दे रखा है, वो आपको नज़र आ ही रहा होगा। ऐसा नहीं है कि कोई भी झूठ है। ये recruitment for diploma trainee, recruitment for officer, diploma trainee supervisor, recruitment for apprenticeship, industrial trainee worker. Video को ध्यान से देखिएगा, पूरा देखिएगा, तभी समझ में आ पाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, दोस्तों कैसे हो आप सब? आपको पता ही है, मैंने अभी कल भी एक ये दो वीडियो डाली है रात को, और ये जॉब रिजेक्शन वाली। दोस्तों मेरा जो एक्सपेक्टेशन था कि इस पे ऐसा रिस्पॉन्स आएगा, उससे बहुत ही डाउन आया है। तो कोई कहने वाली बात नहीं है, मैं सेकंड पार्ट की तो उम्मीद ही नहीं करता हूँ। बट इस वीडियो में आपको क्या सीखने को मिला है और मेरे को क्या सीखने को मिला है, आपको क्या सीखने को मिला है जिन्होंने देखी है कि जॉब कैसे मिलेगी आपको, हंड्रेड परसेंट जॉब कैसे मिल सकती है। और मेरे को क्या सीखने को मिला है कि Engineers Jobs World भाई, ये तेरा जॉब का चैनल है, फालतू में ज्ञान बांटना बंद कर, क्योंकि फालतू में ऐसी वीडियो बना के अपना टाइम भी वेस्ट करना है एज वेल एज एनर्जी, क्योंकि व्यूज़ वगैरह आप आ, आते नहीं है तो फिर नेक्स्ट टाइम से मैं हिम्मत भी नहीं करूँगा। इसके साथ साथ अगर अपॉर्चुनिटी आप देखेंगे, ये कुछ वैकेंसीज या फिर Resume Format और Cover Letter आपको इसी चैनल पे इसी में मिल जाएंगे। टेलीग्राम चैनल जो है वो सिर्फ और सिर्फ जॉब अपडेट या फिर आपको लेटेस्ट अपॉर्चुनिटी या फिर Cover Letter या फिर आपका कोई भी लेटर जो आपके पास कोई वैकेंसी नहीं पहुंच पाती है वो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। टेलीग्राम चैनल को इसीलिए बनाया गया है। ऑलरेडी 14.9 बंदों ने, 40.9 मतलब 41 के बंदों ने इसको सब्सक्राइब कर रखा है। उसका कोई ना कोई रीज़न होगा, कोई ना कोई फ़ायदा होगा, तो आप ज़रूर इसको देख सकते हैं। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन का डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। करते हैं बीई बीटेक वालों से और ख़त्म करेंगे Diploma BTech वालों पे। जी हाँ, यहाँ फ्रेशर, फ्रेशर सभी एलिजिबल है। फ्रेशर के साथ साथ Diploma कर रखा हो अब वो एलिजिबल है। Diploma के साथ साथ आपने बीटेक कर रखी हो, Diploma के साथ साथ आपने बीटेक कर रखी हो, या फिर आपने सिर्फ बीटेक भी कर रखी हो, सिर्फ Diploma भी कर रखा हो, तब भी आप यहाँ एलिजिबल हैं। कैसे अप्लाई करना है, कैसे इसमें आगे बढ़ना है, सभी के बारे में बिल्कुल आराम से बात करेंगे, बिल्कुल तसल्ली से बात करेंगे। जो सबसे पहली वैकेंसी आ रही है आयरन मेकिंग में, BE BTech metallurgy mechanical production electrical.
अब B E B tech metallurgy, अब मेटलर्जी कुछ ब्रांचेज होती है तो वो यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, as well as mechanical, production और इलेक्ट्रिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं। अब नेक्स्ट आया marketing engineering graduate MBA. अब मार्केटिंग में जो जाते हैं इंजीनियरिंग ग्रेजुएट मतलब freshers, fresher B E B tech, क्योंकि इन्होंने साफ साफ लिखा है engineering graduate, B E B tech, B E B tech में जाना चाहते हैं वो बी ई बी टेक वाले या फिर एम बी ए वाले मार्केटिंग में जाना चाहते हैं तो यहाँ अप्लाई कर दें। नेक्स्ट जो है logistic, logistic supply chain and material management, ये भी बी ई बी टेक, यहाँ भी फ्रेशर एलिजिबल है, B E B tech M B A. अब ये ह्यूमन रिसोर्सेज में M B A with specialisation in H R, तो ये एम बी ए वालों के लिए, और ये नेक्स्ट है सी ए फाइनेंस वालों के लिए। दोस्तों एक चीज़ और मैं बता दूं, इसकी अप्लाई कैसे करना है, मैं सबका जॉइंट एक लिंक दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर अपने वेबसाइट पे, वहां से जाके आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। नेक्स्ट जो आप देखेंगे इसकी जो वैकेंसी है जो डिप्लोमा वालों के लिए है उसके बारे में बात कर लेते हैं। जो नेक्स्ट वैकेंसी है आपको नज़र आ रहा होगा, ये तीन एडवर्टीजमेंट इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आए हैं। Recruitment for officer, recruitment for diploma trainee officer, recruitment for apprenticeship industrial trainee worker. जब आप इनके ऑफिसर की वैकेंसी ओपन करेंगे तो दोस्तों आप देखेंगे ये वैकेंसी, इसको ओपन करने से पहले एक चीज़ मैं बता दूं दोस्तों, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे ये वैकेंसी ओपन है, ऑफिशियल वेबसाइट पे ये वैकेंसी ओपन है, ठीक है। इसकी डेट देखना कोई मतलब नहीं है। यहाँ से मैंने जब अभी एक महीने पहले भी यहाँ से अपडेट दिया था तब भी यहाँ से बहुत बंदों का सिलेक्शन हुआ था, तो अभी आपके भी चांसेस हैं। और देखिए ये जो है करंट ओपनिंग्स और लेटेस्ट अपॉर्चुनिटी दोनों में आया हुआ है। ओपनिंग्स और करंट अपॉर्चुनिटी जो फ्रेशर एक्सपीरियंस वाले दोनों के लिए है, दोनों के लिए अप्लाई कैसे करना है उन्हीं के बारे में तसल्ली से बात कर लेंगे। अब देखेंगे जो इन्होंने दिया, जो वैकेंसी दी है, जो सबसे पहले वाली देख लेते हैं। इसमें जो फर्स्ट वाली है जो एंगेजमेंट फॉर ऑफिसर, ऑफिसर के लिए इन्होंने क्या मांगा है, BE BTech mechanical metallurgy production electrical instrumentation से डिप्लोमा इंजीनियर चाहिए, मैकेनिकल मटेरियल, ये बीई बीटेक भी चलेगा और ये डिप्लोमा वाले भी चलेंगे, लेकिन बीई बीटेक को इसमें पाँच दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है और डिप्लोमा वाले को दस साल का। ये अलग है, फ्रेशर वाले भी, DET वाले, जीईटी वाले भी एलिजिबल है। इसके साथ साथ फ्रॉम इसमें, और ये वाला जो मिनिमम फिजिकल स्टैंडर्ड इन्होंने रखा है कंपनसेशन, ये स्पेशल इंस्ट्रक्शन भी मेंशन कर दिए हैं। नेक्स्ट जो है डिप्लोमा ट्रेनी के, डिप्लोमा ट्रेनी के लिए इन्होंने क्या मांगा है, आपके डिप्लोमा इंजीनियर्स होने चाहिए मैकेनिकल मेटलर्जी इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन से, ये ब्रांचेस से। और ये जो है कैंडिडेट है विद एक्सपीरियंस डक्टाइल, तो ये अगर नहीं भी है क्योंकि ये ट्रेनी के लिए है, मतलब diploma engineer trainee, graduate engineer trainee, जैसे कि मैंने आपको अभी दिखाया था जहां इंजीनियरिंग ग्रेजुएट चाहिए थे उनके लिए। अब नेक्स्ट जो अपडेट है वो है आपकी एडवर्टीजमेंट फॉर अप्रेंटिसशिप। अप्रेंटिसशिप के लिए इन्होंने क्या मांगा है, तो आपके पास अगर ये ITI कर रखा है, आपने डिप्लोमा कर रखा है, बीटेक कर रखा है, तीनों ही यहाँ एलिजिबल है। अब इसको अप्लाई कैसे करना है तीनों को, अब आप, आप देखेंगे इन्होंने जो सेकंड वाले में कुछ इन्होंने इंस्ट्रक्शन दिए हैं, जो नेक्स्ट वाले में इन्होंने एक नंबर भी मेंशन किया है, यहाँ आपको ये नंबर दिख जाएगा nine zero seven double one two three four two five. मेरे को लग रहा है ये नंबर ओपन नहीं होगा क्योंकि ये नंबर, आ, ये क्या है, स्टार्टिंग में तो इश्यू कर देते हैं, बाद में जब इनके पास ज़्यादा कॉल आती है ये बंद कर देते हैं, ये भाग जाते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये एक्टिवेट रहेगा nine A M to six P M, तो आप इसको देख सकते हैं। इसके अलावा अप्लाई ऑनलाइन का क्या ऑप्शन है, जैसे ही आप अप्लाई ऑनलाइन इसमें करने जाएंगे तो आपको लेटेस्ट सबसे पहले आपको देख लेना है ये अप्लाई ऑनलाइन करना है या फिर लॉगिन कैंडिडेट करना है। सबसे पहले हमें न्यू कैंडिडेट के लिए अप्लाई ऑनलाइन करना है, न्यू कैंडिडेट के लिए। तो जैसे ही आप इसको अप्लाई ऑनलाइन करेंगे तो आपको इस तरीके की एक सीट मेंशन होके आ जाएगी। तो आपको इसमें क्या कर लेना है, सबसे पहले वाला पोजीशन अप्लाइड फॉर, अगर आप फ्रेशर हैं तो फ्रेशर पे अप्लाई कीजिए, एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस पे क्लिक कीजिए। तो फ्रेशर पे आप फर्स्ट नेम पे आप अपना first name, middle name, last name, date of birth, age, ये जो 2021 तक सितंबर तक आपकी जो भी एज थी वो मेंशन कर दीजिएगा। जेंडर मेल, कम्युनिटी आपकी जो भी है, कम्युनिटी आपकी S C, S T, O B C, general जो भी है, डिसेबिलिटी है येस और नो वो भी मेंशन कर दीजिएगा। इसके साथ साथ email address, alternate email address, mobile number भी मेंशन कर दीजिएगा, alternate marital status unmarried and unmarried डाल दीजिएगा, father name, select valid ID, आपको अपना आईडी कार्ड नंबर डालना होगा। देखिए मेरे हिसाब से आप जो डालिएगा पैन, आधार कार्ड मत डालिएगा, पैन कार्ड भी मत डालिएगा। मैं, मैं आपको बता रहा हूँ आधार कार्ड का भी मिसयूज़ होता है बहुत ज़्यादा और पैन कार्ड का भी होता है। तो आप अपना वोटर आईडी का नंबर डाल सकते हैं, उससे कोई, कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि वो कहीं भी लिंक नहीं होता है। बट आधार भी लिंक होता है और पैन भी लिंक होता है, या फिर डीएल का भी डाल सकते हैं अगर आपके पास डीएल है तो। आईडी नंबर डाल दीजिएगा। उसके बाद अपना रेजिडेंस, रेजिडेंस कोशिश कीजिएगा परमानेंट और प्रेजेंट एड्रेस सेम हो, जो इस पर टिक कर दीजिएगा तो ये कोई, कोई दोबारा आपसे नहीं मांगेगा। एजुकेशनल डिटेल्स आपकी मांगेगा, टेंथ में आपका कितना आया था, ट्वेल्थ में कितना आया, अगर ITI किया है तो कितना आया, डिप्लोमा किया है तो कितना आया, बीटेक किया है तो कितना आया है। इसके साथ साथ आपका एक्सपीरियंस डिटेल, अगर आपका डू यू हैव एक्सपीरियंस, अगर आप नो कर देते हैं तो आपसे नहीं पूछेगा, अगर येस कर देते हैं तो आपसे पूरा का पूरा पूछा जाएगा। इसके साथ साथ अपलोड डिटेल डॉक्यूमेंट, ये फोटोग्राफ आपको अपलोड करनी है, टेंथ की मार्कशीट अपलोड करनी है, बीई बी, ये डिप्लोमा बीटेक या ITI की मार्कशीट अपलोड करनी है, और अपलोड आईडी प्रूफ करना है, आपको अपना आईडी प्रूफ अपलोड कर देना है, अपलोड कास्ट सर्टिफिकेट, अगर आप किसी भी रिजर्वेशन के हकदार हैं तो आप उसको कास्ट सर्टिफिकेट करना ही होगा। बैक वेंचर डिसेबिलिटी अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं। उसके बाद आपको रिज्यूम, Resume Format मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे मेंशन कर दिया, या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन में भी दे दूंगा, वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं एक बार।
इसके बाद साथ कैप्चा कोड भी आपको यहाँ डाल के इसको सबमिट कर देना है। इसी सबमिट का ऑप्शन सामने सामने आया हुआ है। किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम होती है, I am always with you. आप इसको अप्लाई जल्दी से जल्दी कर दीजिए, ज़्यादा वैकेंसी नहीं है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।